नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक इम्पॉर्टेंट अनबॉक्सिंग जो कि आपके फेस की किस तरीके से केयर कर सकता है, क्योंकि आपने ऑनलाइन तो बहुत देखा होगा Nivea मैन, और इसका मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। एक्चुअली मैं आपको इसका रियल रिव्यू दूंगा, क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है और क्या इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि आप ऑनलाइन ख़रीदते हैं तो मुझे ये अच्छा लगता है कि घर पर आया था, मार्केट में मुझे बहुत ढूंढना पड़ता है। और फ़्लिपकार्ट पे इसमें मुझे कोई भी एक रुपये की छूट नहीं मिली, दो सौ निन्यानवे रुपये का ही मिला और एक्चुअली इसका प्राइस तीन सौ रुपये था, मतलब दो सौ निन्यानवे रुपये ही था। तो यहाँ पे इसका एक्चुअली प्राइस मेंशन नहीं कर रखा है, नहीं तो मैं आपको दिखा देता। लेकिन यहाँ पे आप तब इसका फ्रंट लुक देखते हैं तो कुछ आपको ये देखने के लिए मिलता है, Nivea men all in one oil control face wash. और यहाँ पे आप देखेंगे टेन मल्टी इफेक्ट, और थोड़ा सा जो नीचे लिखा हुआ है शायद क्लियर हो जाए तो विथ कूलिंग और मटेरियल्स इसके अंदर डले हुए हैं। बैक साइड भी आप देखेंगे यहाँ पे तो इसके अंदर सारी कुछ डिटेल दे रखी है। सेवन टाइम रिसाइकल है, डेढ़ सौ मिली एम्पियर, मतलब मिली एम्पियर नहीं मिली लीटर <laughs> दे रखा है। और यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरिंग है वो तेईस में हुआ है, एक्सपायर छब्बीस में होगा। बस मुझे ये थोड़ा सा अच्छा लगा। यहाँ पे हम कंटिन्यू जो यूज़ कर रहे थे वो गार्नियर मैन का कर रहे थे। अच्छा Facewash है और इसका जो स्क्रब वाला आता है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसमें बस इस वाले में ना मुझे थोड़ा सा इसका ये डिज़ाइन और इसका जो मतलब बात करी जाए तो आउटलुक बहुत अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ पे निकालते निकालते ना रखना यूँ ही पड़ता है, सब कुछ हो जाता है ख़त्म, और आधा तो निकलने के ढक्कन में ही रह जाता है, बार बार मुझे वॉश करना होता है, वो चीज़ नहीं है। और बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कि वो जो गंदगी है वो रहती है इसके अंदर, बार बार आप हाथ टच कर रहे हैं। ये है कि आपको इसको प्रेस करना है, जो भी निकलेगा बिल्कुल फ्रेश निकलेगा। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सब क्लियरिटी देखने के लिए मिलती है। लेकिन यहाँ पे डाउट है क्योंकि दो दिन हो गए, वैसे तो साइड वाइड से नहीं निकल रहा है, लेकिन यहाँ पे तब हमने इसे निकाला तो यहाँ से कुछ ना मतलब गीला है, लेकिन यहाँ से अभी ओवरफ्लो नहीं हुआ है। तो आपको मैं यहाँ पे लुक दिखाऊँ, ये पास में आप जब लुक देखेंगे तो यहाँ से निकलता है थोड़ा सा, मगर अभी तक ओवरफ्लो नहीं हुआ कि साइड में आ रहा है नहीं आ रहा है, फिर इक्वली हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे वेस्टेज होगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा जो मतलब बात करी जाए तो आप ढक्कन बंद कर रहे हैं वही जाके लग रहा है, उसी से निकाल के आप मुंह पे लगा रहे हैं, वो चीज़ थोड़ी सी बच जाती है, मतलब थोड़े बहुत प्रोटेक्ट होने के बाद। बात करी जाए तो थोड़ा बहुत गिर भी जाए तो इतनी आसानी से टूटेगा नहीं। अच्छा प्लास्टिक है, मतलब एक कह सकते हैं कि हार्ड प्लास्टिक नहीं है, सॉफ्ट प्लास्टिक में दिया है। और आपको लगता है कि हाँ ये डब्बा खाली हो गया है तो गार्नियर का भर के इसके अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यही करने वाला हूँ, इसलिए मैंने ये डिब्बे के चक्कर में थोड़ा सा ज़्यादा मंगाया। लेकिन थोड़ा सा इसकी पास डिटेलिंग देखते हैं तो फाइनली कुछ आपको इस तरीके की डिटेलिंग देखने के लिए मिलती है। यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा पास लुक तो और ज़्यादा क्लियरिटी आपको क्लियर होती है। और यहाँ पे पैकेजिंग की बात करें और थोड़ा सा बैक साइड की बात करें तो ये कुछ आपको सब डिटेल देखने के लिए मिलती है क्लियर टू क्लियर। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अभी तक आपने सब डिटेल देख ली, लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो क्योंकि Nivea मैन है तो इसके अंदर किस तरीके का टेक्सचर देखने के लिए मिलता है। तो ये जो आप डार्कनेस देख रहे हैं, ब्लैकनेस जो कि आपको प्रॉपर देखने के लिए मिलती है, वो प्रॉपर तरीके से ब्लैकनेस है, सेम ही गार्नियर की तरह है। मतलब मिनरल्स में फ़र्क हो सकता है जो अंदर लगाए गए हैं, जो भी मटेरियल यूज़ किया गया है, लेकिन जो टेक्सचर है वो बिल्कुल सेम देखने के लिए मिलता है, चारकोल जैसा। लेकिन यहाँ पे अब आती है कि किस तरीके से इसका मेरा मतलब मैंने तब यूज़ किया तो किस तरीके से मेरे फेस की स्किन पे इन्हें वर्क किया। तो ये आप वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पे हमने प्रॉपर तरीके से Facewash का यूज़ किया। और यहाँ पे एज़ कंपैरिजन बात करी जाए तो तब मैं गार्नियर का Facewash यूज़ कर रहा था, वहाँ पे आप देखेंगे कि एक अच्छा खासा मतलब पूरे फेस को अच्छे तरीके से बहुत जल्दी कवर किया। लेकिन इसमें मुझे जो एक प्रॉब्लम लगी, जैसे कि यहाँ पे गार्नियर वाला है, शायद ये प्रॉब्लम भी अच्छा भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको डिस्कस ज़रूर करूँगा क्योंकि यहाँ पे गार्नियर का आप जैसे निकाल के लगाते हैं और वैसे ही मुँह धुला ख़त्म, मतलब आपको दो या तीन बार वॉश करना होता है गार्नियर लगा के। लेकिन बात करी जाए तो Nivea मैन लगा के, तब आप Nivea मैन का Facewash लगाते हैं तो उसके बाद आपको कम से कम पाँच से छः बार वॉश करना होता है। इससे एक्चुअली ये तो फ़ायदा होता है कि आपका जो फेस है वो बहुत ज़्यादा क्लीन साफ होता है और जो पानी का मॉइस्चर है वो थोड़ी देर तक टच, मतलब बात करी जाए तो फेस पे रहता है, जिससे कि आपकी स्किन थोड़ी सी ज़्यादा सॉफ्ट रहती है। और मैं यहाँ पे बात करूँ तो कोई इतना बड़ा इफेक्ट नहीं है कि मैंने इसे यूज़ करा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है फ़िलहाल, क्योंकि मैं ज़्यादा धूप में या बात करी जाए तो रोड ट्रैवल नहीं रहता मेरा, मैं पूरे दिन कमरे में ही रहता हूँ, तो वहाँ पे उस रिजल्ट के हिसाब से बताऊँ तो सही लगा मुझे कि यहाँ पे आप देखेंगे मैं यूज़ भी कर रहा था तो कुछ ज़्यादा इतना मतलब इतना बड़ा फ़र्क नहीं है, आप मेरी प्रीवियस वीडियो देखेंगे उसमें भी सेम ही है। लेकिन यहाँ पर ना तो एक रहता है, जैसे कि इसमें एकदम धुला मैंने पूरा ऑयल निकल गया बिल्कुल, मतलब कहे तो स्किन जो है एकदम मतलब बात की जाए तो रफ जैसी हो जाती है यहाँ पे। लेकिन इस मामले में Nivea को कहूँ तो यहाँ पे रफ जैसी नहीं हुई, लगा रहा है कि हाँ अभी शायद Facewash लगा हुआ है, दो मतलब अराउंड छः बार मैंने धुला फेस, छः बार के बाद भी हाँ कि एक सॉफ्टनेस रही थी। लेकिन गार्नियर का लगा के एकदम हार्डनेस रह जाती है। लेकिन अराउंड दो दिन हो गए मुझे यूज़ करते हुए, लेकिन मेरा जो रिज़ल्ट है वो पॉजिटिव ही है और सुबह शाम मैं यूज़ कर रहा हूँ तो वहाँ पे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। लेकिन बात की जाए तो फेस में आपको किसी पार्टिकुलर मटेरियल से एलर्जी है तो वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। लेकिन बात करी जाए तो क्यों ड्यूरिंग the cell ख़रीदा तब दो सौ निन्यानवे रुपये का पड़ा, जो कि ओरिजिनल प्राइस था, और नॉर्मली आप ख़रीदते हैं वही आपको देखने के लिए मिलता है। तो यही कुछ इसकी डिटेल थी, बाकी कुछ खास इसके अंदर नहीं है। लेकिन डिब्बे को आप री यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि गार्नियर का एक क्रीम वाला आ रहा था, हम भी कंटिन्यू से यूज़ कर रहे हैं पिछले छः महीने से, अब फाइनली ये डिब्बा आ गया है। और इसका Facewash भी ख़राब नहीं है, लेकिन मैं इतना कॉस्टली नहीं मंगाऊंगा, फिर मैं 120 गार्नियर का या Nivea का एक उस पाउचर में मिलता है तो उसे डाल के इसमें मैं यूज़ कर लूँगा, क्योंकि डिब्बे की मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी अच्छी खासी होती है। इस डिब्बे की कॉस्ट कम से कम पचास से साठ रुपये होगी, फिर उसका डिलीवरी चार्ज, फिर उसमें कमीशन, फिर कमाना, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो फाइनली अच्छा है प्रोडक्ट, आप ले सकते हैं, मेरे हिसाब से तो ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बात करी जाए तो सच में कि एक अच्छा रिजल्ट तो ज़रूर प्रोवाइड करवाता है, लेकिन गार्नियर के मुकाबले आप गार्नियर की आदत है, जैसे कि मैं भी अराउंड कम से कम तीन या चार साल से कंटिन्यू गार्नियर यूज़ कर रहा हूँ, एकदम Nivea पे गया तो वहाँ पे थोड़ा सा मुझे लगा कि स्किन को लेकर, लेकिन आप ऐसे प्रोडक्ट यूज़ करते हैं जो ज़्यादा देर तक फेस पे रहते हैं और आपको पाँच छः बार वॉश करना होता है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। लेकिन जो गार्नियर यूज़ करते हैं उनको थोड़ी सी इरिटेशन हो सकती है, लेकिन आप मैनेज कर सकते हैं, तब आप इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। रियली अच्छा एक बात की जाए तो परफॉर्मेंस प्रोवाइड करवाता है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Regular update के लिए धन्यवाद।